आज मेरा आजमे जिले में कुछ दो चार कारेक्टम पूस्ट पूस्ट अधियर में आया है। सबसे पहले तो जो परणाम आये हैं इसमें जहां तक हर्याना की बात है। मैं समझता हूँ कि सारे अनुमान, सारी उमीद, सारे सर्वे, सारा फीड़बैक जिस दिशा में संकेत करता था उसकी अनुरूप परणाम नहीं आये हैं। और हर्याना में जो लगपक पूरे देश में इस बात को सब सर्वसम्मती से मानते थे कि अच्छे बहुमत के साथ हम सरकार बनाएंगे। और जब परणामों की गिलती चालो हो रही थी मत करना की, तब रुजहान एक तरह के थे। अचानक रुजहान बदले और उसके बाद लागातार भाजपा को बड़त मिली है। इस सिलसले में अखिल बारते कॉंगेस कमिटी ने कल निर्वाचन आयोग में कुछ ग्यापन दिये हैं। 15-20 सीटों पर जहां पर उनको आशंका थी कि उम्मीद्वानों को संतुष्ची नहीं है, मत करना की प्रक्रिया से। तो उसका निर्वाचन आयोग करेगा। कुछ लिखित कम्पेंड एक से ने भी दी हैं। वह तो है निर्वाचन आयोग का और हमारे कैंडिट्स का संभाद और AIC से ने किया है। लेकिन ये बात सच है कि उम्मीद से बिलकुल विद्रीत पर नाम है। मैं समझता हूँ, सभी लोग बोलते थे, मानते थे कि महाँ पर 10 साल से जो सरकार थी उससे ना तो खंता खुश थी और ना शायद भाजपा खुश होगी क्योंकि तभी 9 साल के बाद नो ने खत्रसा को वहाँ हटाया और एक नए मुक्मंत्री बगनाया। अगर 9 साल का कारकाल इतना बढ़िया था इतने अची गवर्नेंस से अर्याना सरकार की तो कोई जरूवत नहीं थी मुक्मंत्री बदलने की। मुक्मंत्री बदले इसलिए गए क्योंकि वहाँ पर असंतोष था गवर्नेंस होने रही थी है किसान नौर्डवांच परिशान थे और वहाँ पर कॉंग्रेस पार्ट्री जो कैंपेंड किया जिस काकत से हम लोग चुनाव लड़े उसके अंरूप परणाम नहीं आए और जैसा राहूल जी ने भी कहा है कि इन परणामों की हम लोग समीशा करेंगे और जो करेक्टिब मेशर्स उठाने उसको उठाएंगे फीडबैक हम लोग ले रहे हैं हमारे परभारी हमारे प्रवीश की मिर्काउं से और हम उचित कारवाई करेंगे जम्मू कश्मीर के अंद जो परदे की पीछे से चुना लड़वाया गया ताकि जो हमारी कश्मीर प्रविंस की जो वोटे थी उन वोट का बटवारा हो लोगों ने समयधारी करी और अपना वोट जायड नहीं किया वोट खराब नहीं किया और हमारे अलाइंस को वोट पर एक सपष्ट और इतिहास जम्मु सामबाब में पिछले साल भर में लगातार वहां खत्नाई हुई हमारे बहुत सारे सेनिक शहीद हूए है उस पर भी नई सरकार बनने के बाद नंकोष्ट लगेगा और एक नई शुरुवात उस जमु कश्मीर में होगी और मैं उमीद करता हूँ कि जल्द से स्टेट हुड था जो चीन कर उसको जूटी बनाया गया था किन सरकार ने भी कहा है कि हम उसको करेंगे मैं उम्मीद करता हूं कि स्टेट हुड बहुत जल्ट इमकुष्मी के लोगें मिल पाएगा जहां तक राजिस्थान के संड़्द कि बात है यहं पहली बार हुआ है कि十व महीने हैं सरकार को बने इन दस ने un of में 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 आम चुना भी हो गए लेकिन जिस प्रकार का सरकार का निर्मान हुआ था, जब भी जनता सरकार बनाती है, कुछ उम्मीदों के साथ बनाती है दुर्भागेवस्ट राजिस्थान के अंदर सब कुछ रमरा गया है, लॉन ओडर कॉलाप्स हो रखा है, अपसरशाई वहावी है, सत्ता के अनेकों केंदर बन गए हैं, मंत्री अस्तीफा दे के बेटे तीन महने से पता हैं कि वो मंत्री हैं कि नहीं हैं, मुख मंत्री जी अ दोगों के काम होनी पारें, आप ग्रामिंग चे पनी जाके देखिए, दिर्मान के विकास के जो काम ते लगबाग ठप पड़े हैं, बज़ा टाम अंटन महीं हो रहे हैं, पानेंस पी किती नहीं मल रही है, जो काम लास्ट कर्मन ने किये थे, उनको पी रोग दिया गया है सबसे बड़ी बात यह है कि दस महीने में इतनी जल्दी कोई सरकार अपना एकबाल खो देए, पहले बार मैंने देखा है, क्योंकि यहां पर यह पूर्ण मौत की सरकार है, और जो सरकार बनने के बाद दोगों को उम्मीद थी, किसी सूरत में पूरा नहीं करता है, चाहे न मैं सवष्ट करना चाहता हूं, राजिस्थान में जब भी उप्चुनाव डेकलेर किये जाएंगे, सबी सीटों में कॉंगर्स पार्टी जीतेगी, हम लोगों ने बहुत पहले से अपने प्यारीकर रखी है, और मुझे ने रहता है कि बहुत ज़्यादा हर्याना के चुना मैं समस्ता हूं, साथ सीटों पर चुनाव होगा आप चुनाव, सभी सीटों पर कॉंगर्स मजबूती से लड़ेगी और जीतेगी, यह मैं आपको बुशास जाता सकता हूं यह जो जर्चा हैं, यह हमारे विरूदी दल करते हैं, लेकिन समझना पड़ेगा कि देश भर में भातेंदा पार्टी ने जो दस साल का शासन किया है, ऐसा नहीं मैं मैं सकते हैं कि एक चुनाव के आप मत भूली हर्याना के अंदर कॉंगर्स पार्टी को लगपक 40% वोट म मिला है, लेकिन वहां क्या परिसीदे रहीं, क्या समीकन बने, कुछ आगे भीचे हुआ, लेकिन वोट शेर कॉंगर्स पार्टी का बड़ा है, और मैं समझता हूं जितना वोट भासपा को मिला है, उतना ही हम लोगों को मिला है, तो हमारा वोट शेर बड़ा है, ऐसा नहीं मिला है, लेकिन कॉंगर्स पार्टी को जहां पर भी जो कोर्स करेक्शन करना है, उसको हम लोग करेंगे, लेकिन मुद्दे, हमारा नेत्रतो, हमारा चुनाव, जो जिस जजबिस हम लड़ते कारे करता हूं वितम तम लो लागातार करते रहेंगे, कल ही आपने देखा होगा दिल्ली में, हम लोगों ने अपनी शुवात कर दी है, जहारकन के चुनावों की त्यारी कर रहे हैं, महागाडी का जो हमारा कड़वन महाराष्ट का है, महाँ पर हमारा सीट जो शेरिंग है, लगबख पाइनल हो चुका है, बहुचल भी खोषना करेंगे, तो दोनों करते हैं, जहां पर भी उपचुनाव और चार राज़े को चुनाव साथ में नहीं करा पा रहे हैं, ऐसी परसीति नहीं बना पा रहे हैं, कि इंडरवाचनायोग ऐसी बोस्ना कर सके, तो गहते कुछ हैं, करते कुछ हैं, ध्यान डाइवर्ट करने के लिए सबूपे जाते हैं, और जहां पर भी उपचुनाव होगा राजस्तान में, पूरी ताकच हम लोग लड़ेंगे, हमारी तैयारियां बहुत अंति इस पो पहुंच चुकी हैं, और मुझे पूरा विश्वास है कि जनता हम लोगों को भूमत देखकर राज सरकातों आईना दिखाईग लेकिन अंत में वो सट्ल नहीं हो पाया मामला और जमो कश्मीर के अंदर भी हमारा अलाइंस था, इंडिया अलाइंस जो राष्ट्री अलाइंस है, इंडिया अलाइंस पहली की तरह मजबूत है और मजबूत रहेगा, इसमें कोई किसी को शक्सोभा नहीं होना चाहिए, अलाइंस कोई कितनी भी साजिश्पून तरीके से आपस में दरार्ज पैदा करने के कोशिश करें, लेकिन खरगे साहब राहूल जी पूरी कंगेस पाटी और इंडिया अलाइंस एक जुट था, एक जुट है और एक जुट रहेगा, और विपक्ष की एकता को देखतर काब्दे तै करी है, लैटरल एंट्री का बिल बीजे भी लेकि आई, बिड्रॉ करना पड़ा, पकपूर का बिल लेकि आई, बिड्रॉ करना पड़ा, और हम कास सेंसेस के बात करते हैं, करवाके रहेंगे, तो हमारा जो मुद्दे हैं समयधानिक संस्ताओं की रक्षा करना कमिदान से छेड़चाण ना होना, दलित, आदिवासी, इन भारे भाही बैनों को कोई नुक्सान ना पहुंचे, इनका संगरक्षन हो, ये कॉंगेस पार्टी के इंडिया अलाइंस के पुराने मुद्दे हैं, उनकर हम काइन रहेंगें. अगर एलेक्षन कमिशन से कुछ सवाल पूछता है, तो उसका संतोष चनक सपष्चेगरण देना एलेक्षन कमिशन की दाइत्रों है. क्या कारण है अजमेर में संगठन की संदर्चना पूंग कितके हुई नहीं पारी है? रोग लग की समित रहे पार है? अजमेर जैसा के आप जानते हैं, हमारे अगरिम संदर्चना भी है, सब लोग मस्बीची से काम कर रहे हैं, और जो कुछ भी न्युक्तियां बजी हैं, उसका बाज़र बना रहे हैं, इसके बीचे को इत्वास बढ़े हैं, ये किसी को कल समें नहीं नहीं पाल नहीं जीए, क्योंकि अजमेर से मैं यहां के लोगों की सेवा कर शुका पांच साल सांसेत पर रूप से, यहां से जो जुड़ाव है, जो अपना पन है, वो हमेशा रहेगा, और इसलिए आज मैं सब लोगों से मिलने हैं, इसलिए अजमेर की कॉंग्रेस इंच्छोग है, कॉंग्रेस प नेत्री को हम सब सहर्ष अपने साथ तर आगे बढ़ेंगे, और चार साल तक इस राज्य सरकार और पेन सरकार को इनकी जवाब दी पह करने के लिए, इन लोगों के जो वादे किये थे, इनकी बूरा करने के लिए, और मैं पूछता हूँ आज जनता से जाके, कि दो करोड रोजगार जनता को दियें कि नहीं दियें, किसान की आम दिनी दुगनी हुई है कि नहीं हुई है, ये सारे जो खाई बढ़ गई आज अमीर करीब की, इसको जवाब देने को त्यार नहीं है, चुनाव में हार जीत होती ही रहती है, लेकिन एक सशक्त और सक्रिये, विपक् जाएं, या जिन चीजों में हमारा कन्विक्शन है, उसको हम परे कर गएं, हम लोग अपनी बात पर अडिक रहेंगे, हर शोषित, तलित, पिछड़ा, गरीब, नौजवान, किसान, नहिला, उन सब के साथ Congress Party हमारे का पहले भी खड़े थे, आज भी परें, आज भी आज़ कोण कहा जाता सुचिंता मत करो, जब पब्लिक की भी समझाएंगे, तो जन्ता Congress को वोट करेंगे, पाइले टूट कहते हैं, और गेलो टूट कहते हैं, पहले ये बहुत सब्दाद है, मैं इतने सालन साब को समझा रहा हूं, आप मेरी बास समयने को तयार ही नहीं हो, कि Congress मे अधिकी गुट है, वो है खरगे राहुल सुन्यावगे, तो हम सब के दो बूरब अधक्षे हैं, एक वर्तमान अधक्षे है, तो तो है अर्जे के लागूग होता है, तो बूरा कुनवा एक है, और Congress ने दो विप्रीत परिसित्यों में, लोकसभा चुनावगे, हम सब मिलक Congress Party के खाते सीज़ कर दिये, नेताओं पर केस लगा दिये, मुखमल की मोई जेल में केंसरजार बंद करती है, तमाम बंदिशों के बावजूद भी Congress Party राहुल जी और खरगीजी के नेचित में चुनाव लड़े, सब नेता एक साथ है, तब जाके आज हम सौक आखड़ा पा पार्टी, हमारा कुनबा, हमारा मकसद रेखा रेखे रहा है, अब इस देश में हमें चर्चा करने की है, खात की, बीच की, पानी की, सड़क की, शिक्षा की, अब लड़ू अजले भी और ये इसमें कुछ रखा नहीं है, ये सब आपके मीडिया को खपाने की कोशिश होती अब ये समीक्षा बहुत चीजों की हो रही है, जो भी निर्ने ले जन्हित्में लेने चाहिए, इस सरकार में कमीटे बना देते हैं, SIG भरती है, उस पर कमीटे बना दी है, जिल्नों पर कमीटे बना दी है, आपस में सरकार के अंदर है, तो उसका खामियाजा पब्लिक के पड़ता है, पब्लिक में जो अंसर्टनी पैदा होती है, उससे किसी को फाइदा नहीं होता, मैं तो चाहता हूँ, सरकार जन्ता की हित्मे निर्ने ले और पिष्टी सरकारों ने जो भी काम किये, अगर आप उसको बहतर नहीं कर सकते हैं, तो उसको कम करने का नहीं काम करन झाल